एक त्योहार, हम सब साथ आए, सब पास आए, खुश होने के लिए फिर एक त्योहार का इंतज़ार है। त्योहारों की खुशियाँ मन में उत्साह उमंग भर देती हैं, मन उदास हो तो भी जीवन में सात रंग भर देती हैं। Hello friends, welcome back to my YouTube channel live life with Rachna. तो कैसा रहा आप लोगों का त्यौहार? और पूरी उम्मीद है कि अच्छा ही रहा होगा और मेरा भी अच्छा रहा क्योंकि बच्चे आ गए थे। तो मैंने किस तरह से मनाया मैं आज आपको पूरा शेयर करूंगी। तो ये आज का व्लॉग ना होली वाले दिन का ही है और ये रात की क्लिप है, एक दिन पहले होली की। तो यहाँ पर ना Malpua के लिए मैंने आटा लिया था, गेहूं का आटा। तो Malpua हमारे यहाँ ना ज़रूर बनता है होली पर, इसलिए मैंने थोड़ा सा इसमें घोल बनाकर रख दिया था रात को। तो इसमें गेहूं का आटा है, थोड़ी सी सूजी डालती हूँ और दूध में इसको घोल लेती हूँ। और जितना आटा होता है, सूजी और आटा मिक्स करके जितना होता है उसका आधा इसमें चीनी पड़ती है। तो पूरी रात के लिए इसको घोल कर रख देती हूँ। दूध पड़ता है, थोड़ा सा पानी भी पड़ता है। तो जितनी चीज़ें मुझे सोक करनी थी पानी में वो सब मैंने रात को डाल दी थी। और ये है मॉर्निंग का टाइम, यानी कि होली वाले दिन का। तो यहाँ पर देखिए चाय बन रही है सुबह की, और साथ ही मैंने यहाँ chhole तो चढ़ा ही दिए थे। तो चाय पीने के बाद मैं आ गई थी किचन में और पानी भी गर्म हो रहा है एक तरफ। तो ये देखिए ना बर्तन कितने सारे ढेर लगा हुआ है। और आज मेरी सुमकी नहीं आने वाली है क्योंकि आज होली है तो वो नहीं आएगी, छुट्टी कर गई थी। तो बर्तन धोऊंगी। इससे पहले मैंने क्या किया, यहाँ पर ना उड़द की दाल पीस ली है जो कि मैंने दही वड़े के लिए डाली थी। तो इसको एक बहुत ही अच्छा फाइन पेस्ट बना लेना है। अदरक और हरी मिर्ची इसमें मैंने डाल दिया था और देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए, बहुत ही अच्छा बनता है दही वड़ा। तो ये यहाँ पर मैंने निकाल कर पीस कर रख दिया था। इसके बाद मैं आ गई हूँ यहाँ बर्तन धोने के लिए, क्योंकि अभी ये सारे काम कर लूँगी तो जल्दी हो जाएगा, नहीं तो ये फैला रहेगा और फिर बहुत टाइम हो जाता है जब आपको खुद ही काम करना है सारा। तो ये देखिए यहाँ मैं सारे पहले तो बर्तन धो लेती हूँ। तो यहाँ पर ना त्यौहार पर छुट्टी कर जाती हैं जितनी भी ये हेल्पर्स होती हैं हमारी हाउस हेल्पर्स, क्योंकि अब उनका भी त्यौहार होता है, वो भी मनाएंगे तो कोई बात नहीं, एक दिन की त्यौहार वाले दिन की तो छुट्टी बनती है।
तो धोकर सारे बर्तन पहले यहाँ प्लेटफॉर्म पर लगा लेती हूँ, जब ये सूख जाती हैं फिर इनको जगह पर मैं लगा दूँगी। तो अभी सारे धोकर यहाँ रख देती हूँ। बर्तन यहाँ सारे धुल गए थे और गैस चूल्हा भी मैंने साफ़ कर दिया है यहाँ पर सारा। और ये देखिए बर्तन सब लगा दिए हैं। और तब तक ना यहाँ पर छोले भी बॉईल हो गए थे, बहुत ही अच्छे से बॉईल हो गए हैं। तो इसको निकाल लेती हूँ क्योंकि ना एक कुकर की ज़रूरत पड़ती है बार बार, तो इसको धोकर फिर मैंने चढ़ा दिया है। तो इसी में मैं छोले को छोंकूंगी। तो उसके लिए सबसे पहले तो पेस्ट बना लेना है प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का। तो लहसुन छोले में मैं थोड़ा सा कम डालती हूँ, लेकिन डालती हूँ। और ये साबुत मसाले, जीरा था सारा, दालचीनी, तेज़पत्ता, काली मिर्च, लौंग, इलायची, ये सब जी साथ में डालकर और जो प्याज का पेस्ट बनाया था उसको भून लेना है सरसों के तेल में। और साथ ही मैंने यहाँ टमाटर को भी ग्राइंड करके रख लिया था कि जैसे ये भुनेगा इसमें मसाला डालकर और फिर टमाटर डाल दूँगी। तो ये देखिए लो फ्लेम पर ही भूनती हूँ मसाला और चलाते रहना है बीच-बीच में। तो छोले तो हम सभी बनाते ही हैं जैसे, पर मैं फिर भी ना रेसिपी को शेयर कर देती हूँ क्योंकि हर घर का तरीका थोड़ा बहुत तो अलग होता है बनाने का। तो हम लोग एक दूसरे से सीखते हैं इसीलिए। तो यहाँ देखिए मसाला भुन गया था, टमाटर डाल दिया है और इसको ढककर पकने दूँगी थोड़ी देर। टमाटर भी पक जाना चाहिए। इसके बाद मैंने कढ़ाई चढ़ाई है, इसमें सरसों का ऑयल लिया है। और जब तक ये गर्म हो रहा है, क्योंकि सरसों का ऑयल जो होता है ना गर्म होने में थोड़ा टाइम लगता है, तब तक मैं यहाँ बर्तन लगा देती हूँ जो अभी धोकर रखे थे। और आज मैं सब्ज़ी में SHAHI PANEER बनाने वाली हूँ क्योंकि बच्चों ने जो कहा था वही मैं आजकल बना रही हूँ। तो वैसे तो एक बोल रहा था कढ़ाई पनीर, एक बोल रहा था SHAHI PANEER, तो फिर दोनों तैयार हो गए SHAHI PANEER के लिए। तो यहाँ पर सारे खड़े मसाले लिए हैं, काजू है, प्याज, लहसुन, अदरक, ये सब कुछ मैंने डालकर इसमें और टमाटर भी डाल दिया है। तो भून लेना है हल्का सा, बहुत ज़्यादा नहीं। एक साबुत लाल मिर्ची डाल दी थी, ऊपर से नमक भी डाल दिया है और ढककर इसको पकने दूँगी। और ये देखिए छोले का मसाला कितना अच्छा सा तैयार हो गया है। तो इसमें सारे बेसिक मसाले डालकर छोले मसाला डालती हूँ, टमाटर डालकर पका लिया था और बस इसमें छोले ऐड कर दिए। थोड़ा सा गर्म पानी ऊपर से डालकर इसको पकने दूँगी, अच्छे से मिक्सअप हो जाए तब तक। और ये मसाला भी भुन रहा है। तो देखिए अब ना झाड़ू पोछा भी करना ही था क्योंकि त्यौहार है तो ऐसे नहीं छोड़ सकती हूँ। तो जब तक उधर ये बन रहा है छोले और पनीर का मसाला पक रहा है, तब तक मैंने सोचा इधर पे मैं झाड़ू लगा लेती हूँ। और ये ना घर में बालकनी खुली छोड़ देती हूँ तो बहुत सारी कल पत्तियाँ आई हैं, बहुत गिर रही थी, तो पूरा ना इधर ड्राइंग रूम तक आई है पत्ती, तो इसलिए मुझे झाड़ू तो लगाना ही था। और ये भी देखना है बीच-बीच में, तो उसको मैं चला दिया है। तो झाड़ू के बाद मैंने फटाफट से पोछा भी लगा दिया है।
और अब ये पककर बिल्कुल तैयार है। तो इसके जो साबुत मसाले, खड़े मसाले होते हैं वो निकाल दिए हैं, वो मैं नहीं पीसती हूँ और मिक्सर जार में इसको पीस लूँगी। और कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल और डाला है इसको फिर से भूनने के लिए मसाले इसके साथ। और ऑयल में मैं डालूँगी सबसे पहले हल्दी, क्योंकि यहाँ हल्दी डालनी पहले ज़रूरी है, नहीं तो एक हल्दी का कच्चापन जो होता है ना वो फिर जाता नहीं है अगर आप मसाले के बाद, मतलब टमाटर वाले मसाले के बाद अगर डालेंगे। तो यहाँ लाल मिर्ची, हल्दी, धनिया, थोड़ा सा गरम मसाला, ज़रा सा डाला है गरम मसाला, बाद में भी डालूँगी। और ये जो पेस्ट बनाया था काजू, टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक का, ये भी इसमें डाल दिया है। साथ ही यहाँ पर बटर भी डाल दिया है। तो एक बटर से ना बहुत अच्छा सा टेक्सचर भी आता है ग्रेवी का, और टेस्ट में तो होता ही अच्छा। तो यहाँ देखिए chhole बनकर बिल्कुल अब तैयार हैं। थोड़ी देर और पकने दूँगी उसको। और यहाँ जो जार था जिसमें टमाटर वाला पीसा था पेस्ट, उसी में पानी डालकर इसे चढ़ा दिया है, ढककर पकने दूँगी। तो ये देखिए ग्रेवी एकदम यहाँ पर तैयार है। और बस अब पनीर को कट कर लिया है, पनीर इसमें ऐड कर दूँगी। तो इसमें एक चीज़ और पड़ती है, आ, क्रीम जो होती है ना वो पड़ती है। यहाँ ये गरम मसाला डाला है, तो क्रीम मैंने नहीं डाली थी क्योंकि वैसे ही ना बहुत हैवी हो जाता है सब कुछ, पूड़ी बनेगी और दही वड़ा सब कुछ तला हुआ होता है, तो इसलिए मैंने क्रीम नहीं डाली। आप चाहें तो फ्रेश मलाई या फिर जो मार्केट की क्रीम होती है वो डाल सकती है। तो यहाँ देखिए chhole भी तैयार हो गए हैं, इसमें मैंने धनिया डाल दिया था, तो इसको भी निकाल लेती हूँ। तो ये कुकर खाली हो जाता है तो इसको धो लूँगी, फिर मैं एक्स्ट्रा और बर्तन नहीं निकालती हूँ इसलिए।
हेलो फ्रेंड्स, तो सबसे पहले तो होली की आप लोगों को हार्दिक शुभकामनाएँ।
तो कुकर मैंने धोकर यहाँ गैस पर चढ़ा दिया है, घी डाला है, इसमें डाला है मैंने जीरा। तो जीरा अच्छा खासा क्वांटिटी पड़ती है, एक बड़ा चम्मच। फिर चावल डाल दिया है जो कि धोकर रखा हुआ था, सोख करके पानी में दो घंटे के लिए नमक डाल दिया है। तो यहाँ चावल को ना भूनना बहुत ज़रूरी है, तभी एक अच्छा सा टेस्ट आता है। फिर यहाँ पानी डाल देना है और ढककर पका लेना है।
तो जीरा राइस भी मैंने यहाँ पर छोंक दिया है और वो जब तक बनेगा मैं इसको फेंट लेती हूँ। ये जो दही वड़ा के लिए मैंने पीसी है ना उड़द की दाल, तो इसको ना soft बनाने के लिए एक बहुत ही अच्छा टिप है। दो से तीन घंटे पानी में इसको भिगो दीजिए। ऐसे पूरी रात भी आप भिगो सकते हैं, मैंने तो रात में डाल दिया था। इसके बाद क्या करना है, इसको पीस कर, सबसे ये खास टिप है, कर दो घंटे के लिए ढककर आप रख दीजिए। पीसने के बाद ना तुरंत इसको सेकिएगा नहीं। और बस अब इसको ना फेंट लेना है अच्छे से और हाथ से ही फेंटना है, एक ही साइड इसको फेंटते रहना है इस तरह से, जब तक ये खूब अच्छे से फ्लफी ना हो जाए तब तक आपको इसको ना फेंटना है।
तो इसमें ना यही सबसे बड़ी दो तीन टिप हैं इसको अच्छा बनाने के लिए, soft बनाने के लिए। सबसे पहले तो इसको पीस कर आप रख दीजिए दो घंटे के लिए, तुरंत इसको फ्राई मत करिए। और फिर है दूसरा कि इसको एक ही साइड फेंटना है, लगातार फेंटना है। पाँच से आठ मिनट भी आप फेंट सकते हैं अच्छे से। और तीसरा टिप और है जो कि मैं अभी फ्राई करूँगी, तब मैं आपको बताऊँगी।
तो यहाँ फेंटते हुए मुझे हो गया है टाइम, पाँच से छः मिनट हो गए हैं, अच्छे से फेंटा है मैंने इसको। और अभी इसको फेंट कर भी मैंने रख दिया था, तब तक यहाँ पर मैं ये और काम कर लेती हूँ। जो पनीर बन गया था वो मैंने निकाल लिया है। और इसमें जाएगी कसूरी मेथी, तो ये भून कर मैं फ्रीज़र में रखती हूँ, तो इसको थोड़ा सा डाल देती हूँ, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है कसूरी मेथी का। और थोड़ा सा बचा हुआ मैंने chhole में भी डाल दिया था, क्योंकि chhole में भी अच्छा लगता है, और इसे मिक्स कर दिया है। तो इस टाइम आप यहाँ क्रीम डाल सकते हैं, पर मैंने नहीं डाली थी। और साथ ही यहाँ पर मैं पूड़ी का आटा लगा रही हूँ, जो गेहूँ का आटा लिया है, अजवाइन डाली है, थोड़ा मोइन के लिए मैंने देसी घी डाला है और सॉल्ट डालकर इसको टाइट डो लगा लेंगे यहाँ पर पानी से। तो ये देखिए यहाँ पर गूंद गया है आटा। और अब ये जो Malpua के लिए घोल आता है, तो इसमें आप मनपसंद कोई भी अपने ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। किशमिश डाल दी थी, खरबूजे का बीज और ये नारियल का पाउडर डाला है। साथ ही इसमें एक चीज़ और पड़ती है जो कि ज़रूर डालिएगा, ये मिल्क पाउडर डालती हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा डाला है इसको, एक बड़ा चम्मच। और ये देखिए यहाँ होली नीचे खेली जा रही है, तो मैंने थोड़ी सी क्लिप ले ली थी सोसाइटी में। तो मुझे भी बुला रहे थे लोग वहाँ पर, तो थोड़ी देर के लिए मैं गई थी, लेकिन बहुत खेला नहीं था होली, बच्चों के साथ गई थी बस दो मिनट के लिए, नीचे मिलकर आ गई थी। और ये बस अब सेक लेती हूँ। तो ये लोहे की कढ़ाई में मैंने ऑयल लिया है सेकने के लिए, और इस तरह से फैला देना है इसमें Malpua को, तो एकदम बहुत ही अच्छा बनता है। और ये बिल्कुल परफेक्ट बना था घोल, मुझे कुछ भी ऊपर से मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी।
और अगर आपका जैसे बहुत पतला हो जाता है तो थोड़ी सी सूजी मिला सकते हैं और अगर गाढ़ा होता है तो दूध या पानी थोड़ा सा मिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब बस मैं सेक लूँगी, एक एक करके ही सेका जाता है इसको। और इसमें मैं ऊपर से चाशनी नहीं लगाती हूँ, चाशनी वाला मालपुआ नहीं बनाती हूँ। इसी में मैं डाल देती हूँ चीनी जितनी चाहिए होती है तो उतनी ही सफिशिएंट होती है। ऊपर से मैं नहीं डालती हूँ इसमें चाशनी, बहुत ज़्यादा फिर मीठा हो जाता है तो कोई नहीं खाता है। और वैसे मालपुआ ना पसंद है बहुत घर में सभी को। तो यहाँ ये लास्ट वाला था, पूरा मैंने डाल दिया जो कि थोड़ा सा बड़ा हो गया है। और बस यहाँ मालपुआ सिक गया था, इसके बाद मैं पूड़ी भी सेक रही हूँ। तो पूड़ी एक साथ ही सेक कर मैं रख लेती हूँ क्योंकि फिर साथ में बैठकर सब लोग खाएँगे। और पूरियाँ सेक कर यहाँ तैयार हैं, बिल्कुल। और सैलेड भी मैंने कट कर लिया था तो उसको प्लेट में बस अभी लगाना है। अभी एक साथ मैंने कट करके रख दिया था। तो अब मैं दही वड़े सेक रही हूँ बाद में। तो पूड़ी भी मैंने सेक ली है पहले। इसके बाद ये टिप मैं तीसरा टिप बता रही थी। इसको फेंटने के बाद ये चेक करने का तरीका होता है, पानी में डालकर देखिए अगर ऊपर ये तैर जाता है तो ये बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। और बस अब इसमें छोटे-छोटे जो भी आपको साइज़ चाहिए ऑयल में आप डालकर इसको सेक लीजिए। और फ्लेम को बहुत लो मत रखिए, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा ना अंदर तेल पी जाएँगे। और बहुत हाई मत रखिए, हाई भी मत रखिए, नहीं तो ये ऊपर से सिक जाएगा और अंदर कच्चा रहेगा। तो लो टू मीडियम रखकर इसको सेक लीजिए अच्छा सा कलर आने पर। और साइड में मैंने पानी भी रख दिया था कि मैं सीधे ही इसमें डाल दूँगी पानी में, क्योंकि बहुत ज़्यादा नहीं बनाए थे कि रखना पड़े फ्रिज में, आज ही ख़त्म हो जाएँगे, बचेगा तो दो चार बचेंगे। तो ये देखिए इतना अच्छा सा कलर इसमें आ गया है और इसको निकाल लिया है। जीरा राइस भी बन गया था और इसमें मैंने धनिया गार्निश कर दिया है। तो खाना ऑलमोस्ट तैयार ही है, सब कुछ बन गया था। ये पानी में डाल दिया, सोख करके रख दिया था। 10-15 मिनट में हो जाता है क्योंकि दोनों चीज़ें गर्म थी और निकाल दिया था पानी। इसको हल्का सा दबाकर पानी सारा निकाल कर दही में ये डाल दिया। दही में थोड़ा सा चीनी भी मिलाती हूँ ज़रा सी, और उसको अच्छे से बीट करने के बाद उसमें ये जो वड़े होते हैं डालकर इसको निकाल लिया है। और ये ऊपर से डाल दूँगी इमली की चटनी। तो बिना इमली की चटनी के तो दही वड़ा बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता।
तो ये मैंने बना के रखी हुई थी, आप लोगों के साथ शेयर भी की थी इसकी रेसिपी। तो ऊपर से ये भुना जीरा, लाल मिर्ची का पाउडर थोड़ा सा देखने से भी अच्छा लगता है और टेस्ट में भी अच्छा लगता है, काला नमक ज़रा सा। और वैसे तो पानी जब बॉईल करती हूँ ना दही बड़े के लिए तो उसमें नमक डाल देती हूँ और बैटर में मैं नमक नहीं डालती हूँ सेकते टाइम। तो हरे धनिया से गार्निश कर दिया और इसमें अनार के दाने रखे हुए थे तो वो भी डाल दिए और बनकर बिल्कुल अब तैयार है खाना। मैंने यहाँ किचन में अभी लगा दिया है तो अब बस हम लोग खाएंगे खाना। और अब मैं उठाकर सारा इधर रख रही हूँ। तो बच्चे भी रखवा रहे थे यहाँ पर पर उनका मैंने शूट नहीं किया है। तो ये रहा आज का हमारा लंच HOLI SPECIAL. और सैलेड की प्लेट है जिसमें खीरा, मूली, टमाटर ये सब है। और यहाँ लंच में है पूड़ी, मालपुआ और ये है SHAHI PANEER, chole, दही वड़ा और ये जीरा राइस। तो इतना सारा बन गया है टेम्पटिंग सा खाना।
थोड़ा पास करो।
छोले डाल दो।
और वो चिया अपनी
छोले डाल दो। Looks nice.
और क्या है, chole देखो चिया, बस।
बहुत ही अच्छा बना है पनीर तो।
हम्म, सच में?
हम्म।
अच्छा, वेरी गुड।
इसमें नमक पारे दे दो, दही पारी, दही बड़े की टॉपिंग।
नमक पा रहे हो बेटा? मटरी या नमकीन वाली वो वाली, ठीक है।
हाँ भाई।
और सोना तुम क्या बोल रहे थे? कुछ बोला था ना? मालपुआ ले लो, चलो ले लेना, आराम से खाओ। ला रही हूँ, ला रही हूँ, तुमको भी ला रही हूँ। इसी में से दे दो ना थोड़ा सा।
मूढ़ी खाता है।
अरे तो बनी है तो दे रही हूँ, पूड़ी नहीं खाता है वैसे। आ रही हूँ, आ रही हूँ, लो ये लो, ये लो, ये लो, ये लो, ये लो, ये लो, ये लो। अरे खा लो भाई, क्यों कहाँ कहाँ मचाया हुआ।
और यहाँ ये मैंने भी प्लेट लगा दी थी, तो हम लोग खा रहे हैं खाना बैठकर।
तो यहाँ हम लोग अपना खाना एंजॉय कर रहे हैं। बहुत अच्छा बना था सब कुछ और इतनी मेहनत करी थी तो अच्छा तो बनना ही था। और लगी हुई थी मैं सुबह से तो काफ़ी हो जाता है काम जब अपनी हेल्पर भी नहीं आती है और फिर खाना भी इतना सारा बनाना था तो बहुत हो गया था, थक गई थी मैं।
दही वड़ा देखो कैसा बना soft है ना।
खाना पीना खाने के बाद बस फिर ऐसे लेटी हूँ, नींद आई है, सो गई थी बिल्कुल आराम से, सभी लोग सो गए थे।
हम्म। काफ़ी यमी है सुना।
और मुझे ये सब करना ना अच्छा लगता है, बहुत मुझे खुशी मिलती है तो मैं अपना करती रहती हूँ। कुकिंग का शौक़ है, बच्चे आए हुए हैं तो इसलिए मैंने सब कर लिया था। और ये शाम को मिल रही हूँ, सोने के बाद, आराम करने के बाद उठी थी। तो ये जो मैंने आपको दिखाया था ना, इसमें जितनी भी चीज़ें थी सब रात में ही मैंने डाल दी थी पानी में, तो इसको ग्राइंड कर लिया है। तो इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स हैं, जो भी आपके मनपसंद है वो डाल सकते हैं। बादाम थोड़ा ज़्यादा था और जो अंजीर होती है सूखी हुई वो थी तो और ये जो थोड़ी सी मिश्री डालती हूँ मीठे के लिए, ज़रा सी धागे वाली मिश्री है। तो इसमें खजूर नहीं था अभी घर में, नहीं तो खजूर डालती हूँ तो फिर इसमें शुगर नहीं जाती है। तो यहाँ पर तीन ग्लास में तो ये निकाल लिया था, एक में मैंने ये बनाना मिलाया था, बेटी को बनाना वाला चाहिए था। तो ये SOOTHIE बनकर तैयार है। वैसे तो ये शेक बोलेंगे तो ज़्यादा अच्छा है क्योंकि थोड़ा सा गाढ़ा और होना चाहिए SOOTHIE, पर कुछ भी आप कह सकते हैं, शेक बोल सकते हैं इसको। तो बस यहाँ पर ये पिया था और बहुत ही TASTY बना था ये भी।
आ जाओ आ जाओ।
तो ये मैं ना सुबह वॉइस ओवर कर रही हूँ तो पीछे गिलहरी की आवाज़ आ रही होगी आपको, चिल्ला रही है क्योंकि मैंने अभी दाना पानी नहीं रखा है, वो मैं अभी रखती हूँ बस इसको फिनिश करके पूरा एडिट करके।
ये तुम्हारी वाली है जिसमें कि बनाना नहीं है और चिया के मैंने बनाए।
तो यहाँ सबने अपना शेक पिया था और इसके बाद ये देखिए कितने सारे बर्तन हो गए थे। तो पहले मैंने सोचा छोड़ दूँ कल के लिए, फिर मैंने धो दिए थे, मुझे लगा ये पड़े रहेंगे, कल भी अगर वो नहीं आई तो फिर बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। तो बस इसी तरह से बीता आज का दिन। अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलूंगी कल के ब्लॉग में एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you for watching.